हेलो फ्रेंड्स, क्या आप कोई भी ऐसा वास्तु या ज्योतिष का उपाय करना पसंद करेंगे जिसको करने से फ़ायदा होगा अगर वो सही तरीके से हो जाए, पर अगर वो गलत तरीके से प्रयोग हो जाता है तो आपके लिए जानलेवा हो सकता है और कुछ इस प्रकार की तकलीफें हो सकती हैं जिसको बिल्कुल भी ठीक नहीं किया जा सकता है। I believe आपका जवाब होगा नहीं, बिल्कुल भी नहीं, और करना भी नहीं चाहिए। मैं doctor Maya Masand, healer, astrologer and vastu consultant, time to time आप लोगों के सामने ऐसे वीडियोस लाती हूँ जिससे बिना किसी साइड इफेक्ट के आपकी लाइफ में बहुत सारी अच्छे चेंजेस आएँ, बल्कि कुछ ऐसे वीडियो भी ज़रूर बनाती हूँ जो कि इस प्रकार से रहते हैं कि उसमें उपाय तो बताए जाते हैं करने के लिए, परंतु अगर उसमें गलत प्रयोग हो जाए तो बहुत ज़्यादा तकलीफ हो जाती है, जानलेवा तकलीफ होती है। हाँ, मैं बात कर रही हूँ फिटकरी की। फिटकरी एक बहुत ही अच्छी चीज़ है जिसका उपयोग न केवल औषधीय बहुत अच्छा है बल्कि वास्तु ज्योतिष में तो ये अल्टीमेट रिजल्ट देता है। परंतु समस्या ये है कि इस प्रकार के फिटकरी का उपयोग जो है वो चार पांच उपयोग ही इधर उधर पलट के यूज़ होते हैं। इसके अद्भुत और बहुत सारे उपाय हैं जो आप कर सकते हैं। अगर आप कमेंट्स बॉक्स में लिखेंगे तो मैं डेफिनेटली उसके ऊपर जो आ, बहुत लोगों को मालूम भी नहीं है और रियल में फ़ायदा करते हैं वो उपाय भी शेयर करूंगी। पर इस वीडियो में स्पेशली मैं फोकस करना चाहती हूँ कि जब फिटकरी का उपाय बताया जाता है तो उस प्रयोग के समय कुछ सावधानियाँ उससे ज़्यादा ज़रूरी है उसको फॉलो करना, वो बिल्कुल भी नहीं बताई जाती हैं। मैं इसमें आठ दस ऐसे, चार पांच ऐसे उपाय बताऊंगी जिसके साथ कौन-कौन सी सावधानियां रखना और ज़्यादा ज़रूरी है वो आपको मालूम पड़ेगी। इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिए, प्लस इसे दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करिए, क्योंकि मैं जो आपको बताऊंगी ना आप जान के हैरान रह जाएंगे। प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स दूंगी तो आप शेयर करिए ताकि इस प्रकार की जो तकलीफें लोगों को इस वंडरफुल फिटकरी के यूज़ से होती हैं वो नहीं हो। सबसे पहले ये माना जाता है कि फिटकरी से नज़र टोक उतरती है, बिल्कुल सही है। और ये भी बताया जाता है कि अगर इसको नज़र टोक उतारते हैं और ये देखना है कि किसी ने तंत्र किया है और वो कौन सा व्यक्ति है जो कि आप इसको आग में जाके जला देंगे तो उसका शेप बन जाता है। तो इसमें सावधानी नंबर वन, पहला सबसे सावधानी क्या करना है कि अगर आप ये मानते हैं कि निगेटिव एनर्जी है तो निगेटिव एनर्जी जब उतरती है तो वो आपसे परमिशन नहीं लेती है कि उसे कहाँ चलना है कहाँ जाना है। सबसे पहले ये चीज़ आपको स्पेशली फिटकरी में एप्लीकेबल ज़्यादा होती है। वैसे तो हर चीज़ जिससे भी आप नज़र उतारते हैं होना चाहिए, पर फिटकरी में ये विशेष ध्यान देना है कि जब कभी भी आप उससे नज़र उतारते हैं मुट्ठी में लेके जो एंटी क्लॉकवाइज नज़र उतारना है वो अपने घर में तो बिल्कुल भी नहीं और किचन में तो गलती से भी मत करिएगा। आपको लेना है छोटी सी फिटकरी अपने हाथ में इतना टुकड़ा और उसको जिस व्यक्ति के ऊपर उतारना है, जिसकी नज़र उतारनी है, उसको घर के बाहर ले जाएंगे या छत पे ले जाएंगे या घर के बालकनी में ले जाएंगे।
उसके बाद उसकी नज़र उतारने के बाद उसको गलती से भी किचन में नहीं ले जाना है। वहीं पे आपको पहले से ही एक प्रकार से किसी मिट्टी का बर्तन वगैरह अरेंज करके रख लेना है या कोई भी एल्यूमिनियम का बर्तन भी हो सकता है। उसमें आपको चार से आठ कपूर डालने हैं, कपूर जला लेना है और कपूर के ऊपर ये फिटकरी जो है वो डाल देनी है। इससे यकीन मानिए with in a short period उस व्यक्ति की सारी तकलीफें दूर हो जाएंगी, सारी निगेटिव एनर्जी दूर हो जाएगी। इसमें किसी शेप को देख के अपने किसी नियर डियर को या अननोन व्यक्ति के लिए मन में सोचने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप यकीन मानिए हमारी जो आईज़ रहती हैं वो इतनी कल्पनाएं कर सकती हैं। आप किसी का भी शेप सोच लेंगे, किसी को भी ध्यान में ले लेंगे तो उससे भी आगे रिश्तों में तकलीफ हो सकती है। हमारा पर्पज है नेगेटिव एनर्जी को निकालना, जो इस प्रयोग से हो जाता है। उसके बाद उसको हाथ नहीं लगाना है, उसको अपने किसी चीज़ से छुआना नहीं है, अपने जूते चप्पल से तोड़ना नहीं है। वो नज़र उतर गई है, उसे तुरंत किसी कागज़ में डालिए, या अगर वो सामान या बर्तन जो भी है अगर आप फेंक सकते हैं तो उसे फेंकिए, नहीं तो उसे कागज़ में ले जाके सुनसान जगह में कहीं फेंक के आइए या बाहर कहीं पानी में फेंक कर आइए। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप किचन में ये उपाय करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी। उसमें एक छोटा सा पॉइंट और मेरे को ध्यान आ रहा है बीच में, इसलिए बता दे रही हूँ कि अक्सर लोग फिटकरी को घर में ऐसे ही रख देते हैं और प्रयोग करते हैं। वो बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि वो सचमुच में निगेटिव एनर्जी खींचते रहती है। इसलिए अगर आपने खुला रखा है, अगर एक दिन से ज़्यादा आपके घर में वो खुला रह गया है फिटकरी, तो उसे उपयोग बिल्कुल मत करिए। उसे बाहर के कचरे में फेंक सकते हैं, जो भी करना है। हमेशा उसको किसी कांच के बर्तन में अच्छा टाइट बंद करके रखना है, ऐसे सिंपली खुला हुआ नहीं रखना है। और रात भर खुली हुई रखी हुई का जैसे मैंने अभी बताया वैसे ज़रूर करना है। उसके बाद नेक्स्ट जो उपाय है वो अक्सर बताया जाता है, बहुत ज़्यादा बताया जाता है कि अगर कोई व्यक्ति जिसको बहुत ज़्यादा डर लगता है, घबराहट होती है, बच्चे एकदम से डर के उठ जाते हैं, तो उनके तकिए या गद्दे के नीचे आप फिटकरी रख सकते हैं, बिल्कुल रख सकते हैं हंड्रेड परसेंट। परंतु इस समय आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। अगर वो लड़की है, अगर उसकी उम्र ज़्यादा है, उम्र ज़्यादा है that means चौदह पंद्रह साल है, उसके मेंसेस स्टार्ट हो गए हैं, तो उन दिनों में फिटकरी उसके तकिए या गद्दे के नीचे बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। ये मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल बता रही हूँ, बल्कि उसमें उनके नीचे तो नहीं रखा गया था, इसी प्रकार से उसके भाई या बहन किसी की नज़र उतार रहे थे और वो लड़की वहीं खड़ी थी और उसको मेंसेस थे, उसको नज़र उतारने के बाद वो बच्चा तो ठीक हो गया जिसकी नज़र थी, उसको जो भी टेंशन वो लगता था, बहुत ज़्यादा चोट वगैरह लगती थी, वो हंड्रेड परसेंट सचमुच में ठीक हो गई, क्योंकि ठीक होता है, रिजल्ट आता है फिटकरी से, नो डाउट।
परंतु एक दो दिन के बाद वो लड़की की तबीयत खराब होने लगी, वो अजीब अजीब व्यवहार करने लगी और बहुत ज़्यादा उसका स्वास्थ्य खराब हो गया। हालांकि वो मेरे पास नहीं आए थे, बाय चांस में वो देवी माता के मंदिर में गए, वहाँ के पुजारी से उन्होंने नज़र उतारी। उसके दूसरे या तीसरे दिन के बाद उसकी स्थिति बहुत ही अच्छी हो गई। कुछ समय पहले वो मुझ मेरे पास कुंडली दिखाने आए थे, तब मेरी बातचीत बात करते समय ये बात मेरी जानकारी में आई। तो इसी के कारण मैंने शुरू में ही आपको बोला कि मैं कुछ ना कुछ आपको प्रैक्टिकल उपाय बताऊंगी, मतलब एग्जाम्पल्स बताऊंगी, सॉरी एग्जाम्पल्स बताऊंगी जिससे कि आपको इसकी गंभीरता का समझ में आए। मुझे समझ में नहीं आता ये दोहरी मानसिकता व्यक्ति अडॉप्ट कैसे कर लेता है। आप एक तरह तो सोचते हैं कि इससे बड़ी बड़ी तकलीफें उतर जाएंगी, नज़र टोक उतर जाएगी, तो उसमें कुछ तो शक्ति होगी, कुछ तो पावर होगा, तो आप मन चाहे उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। मैंने सुना है कई लोग बोलते हैं इसमें कि आप जैसा यूज़ करना चाहें फिटकरी का करिए। फिटकरी बहुत ही पावरफुल चीज़ है, वो बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। जैसे अगर आप खाने में लगाने में मिस्टेक करते हैं तो नुकसान होता है, उसी प्रकार ज्योतिषीय उपाय में भी अगर आप गलती करते हैं तो नुकसान होता है। उसके बाद इतना ही नहीं, आगे बने रहिए, आगे जो उपाय है वो भी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। उसके साथ जो नेगेटिव प्रयोग हो जाता है वो बहुत ज़्यादा ही जानने लायक है। वो ये है कि अगर किसी के भी घर में या दुकान में बरकत नहीं है, अच्छा रिजल्ट नहीं आ रहा है, तो आप फिटकरी काले कपड़े में बांध के लगा सकते हैं, बिल्कुल लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। परंतु दरवाजे के ऊपर जब बांधते हैं तो आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि वो दरवा दरवाजे की दिशा जो है वो ईस्ट या नॉर्थ होनी चाहिए। गलती से भी जिस घर की दिशा वेस्ट है या साउथ है, और ख़ास करके साउथ है, उसके बाहर काले कपड़े में आपको फिटकरी नहीं बांधनी है। अगर आप इसको प्रयोग करके देखना भी चाहते हैं ना तो आप प्रयोग कर सकते हैं। कई लोग ऐसे सोचते हैं कि चलिए हम देखते हैं, ज़रूर ऑफकोर्स आप ट्राई करना है तो ट्राई करिए कि अगर आपके घर की दिशा साउथ फेसिंग है, अगर आपने फिटकरी को काले कपड़े में बांध के बाहर टांग दिया तो आपके घर में निगेटिव एनर्जी परमानेंट वास करेगी। क्यों? क्योंकि साउथ जो रहता है वो निगेटिव एनर्जी को इनवाइट करता है, वहाँ निगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होती है। तो ये ही फिटकरी जो आपकी निगेटिव एनर्जी को धकेलती है, साउथ फेसिंग मकान में काले कपड़े में, चाहे लाल कपड़े में भी नहीं बांधिए, काले कपड़े में या लाल कपड़े में अगर बांध के रखते हैं तो वो आपकी तरफ निगेटिव एनर्जी को अट्रैक्ट करती है। अगर ये दुकान में लगाया जाए तो आप पंद्रह दिन लगा के देखिए, आपके दुकान में झंझट शुरू हो जाएगी। कई लोग मेरे पास आते हैं कि हमने फिटकरी बांधा है, ये किया है, वो किया है, रिजल्ट नहीं आया है, तो मैं सबसे पहले दिशा पूछती हूँ। मैं रिपीट कर देती हूँ कि साउथ फेसिंग जो मकान का या फिर दुकान का एंट्रेंस हो, वहाँ पे काले कपड़े में फिटकरी या किसी भी कपड़े में फिटकरी दरवाजे पे नहीं बांधनी चाहिए।
ये उपाय जिस प्रकार से फिटकरी के लिए, वैसे ही मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें कि विंड चाइम को कौन से दरवाजे पे टांगना है और कौन से दरवाजे पे नहीं टांगना है उसके बारे में बताया था। वो वीडियो भी आप ज़रूर देख लीजिएगा, उससे भी आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में मालूम पड़ेगा कि कोई भी उपाय करते समय क्या करना है। जितना जानना ज़रूरी है उतना ही ज़्यादा जाना, जानना ज़रूरी है कि क्या नहीं करना है। नेक्स्ट, इसमें मैंने बहुत लोगों को उपाय करते हुए देखा है। अक्सर लोग बोलते हैं कि आप एक कांच के बाउल में बिल्कुल रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कांच के बाउल में जैसे नमक टॉयलेट में रखा जाता है वैसे आप फिटकरी को भी दरदरा कूट के या टुकड़ों के फॉर्म में रख सकते हैं। एक महीना पूरा रख लीजिए और उसके बाद फेंक दीजिए। नमक के समान, मैंने नमक के ऊपर भी वीडियो एक बनाया है, नमक के समान ऑफकोर्स इसको एक दो दिन में नहीं फेंकना है, आप ज़्यादा समय रख सकते हैं, परंतु गलती से भी इसको आपको अमावस्या के दूसरे दिन फ्लश करना ही है। अगर वो दरदरा पिसा हुआ है तो आप अपने टॉयलेट में ही उसको डाल के पानी डाल दीजिए, और अगर वो मोटे टुकड़ों में रखा हुआ है तो उसे किसी कागज़ में डाल के बाहर दूर किसी नाले या गंदी जगह पे फेंक के आ जाएंगे। अमावस्या के दिन आपके घर में जो भी एनर्जी आती है वो खास करके अगर आपके घर में जितनी भी निगेटिव एनर्जी और फिटकरी रखी हुई है तो वो अट्रैक्ट होती है उसकी तरफ, वो उसके अंदर चली जाती है। अगर आपने उसको कैरी फॉरवर्ड किया तो वो इतनी पावरफुल रहती है कि वो कंटिन्यूसली उसी में नहीं रखी रहेगी। अगर आपने पाँच दिन अमावस्या के पहले फिटकरी अपने टॉयलेट में रखी है तो छठवें दिन अमावस्या के दूसरे दिन यानी फेंक देना है उसको। और अगर आपने शुक्ल पक्ष में पहले दिन रखा है तो आप पंद्रह दिन रखिए। ये आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए। अगर आपको फिटकरी रखनी है तो सावधानी के साथ रखनी है, उससे बहुत ज़्यादा निगेटिव इफेक्ट आता है। हालांकि कुछ और चीज़ें हैं, पर एक लास्ट जो सावधानी है उसके साथ मैं इस वीडियो को कंप्लीट करूंगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बहुत सारे ऐसे उपाय बताऊंगी जो कि फिटकरी के आपकी लाइफ में वंडरफुल रिजल्ट देंगे। बच्चों की हेल्थ से लेकर, एजुकेशन से लेकर, हस्बैंड वाइफ के रिलेशन से लेकर बहुत जगह पे इसका उपयोग अलग-अलग तरीके से किया जाता है। तो ये जो है अक्सर मैंने देखा है घरों में फिटकरी का प्रयोग इस प्रकार से नज़र टोक के लिए, बरकत के लिए, पैसे के लिए किया जाता है। करिए जैसे जैसे उसमें दिया हुआ है, आगे मैं भी वीडियो बनाऊंगी कि कैसे उपाय करते हैं। परंतु अगर अनफॉर्चुनेटली आपके घर में किसी की डेथ हुई है और अभी तिरालीस दिन नहीं हुए हैं या पैंतालीस दिन नहीं हुए हैं, तो आप, और ख़ास करके अगर तेरहवीं वगैरह नहीं हुई है, तो आप अपने घर में खुली फिटकरी नहीं रखनी है। यहाँ तक कि अगर आपने जहाँ जहाँ भी बाउल में फिटकरी रखी हुई है उसको निकाल फेंकिए। अगर आपको आ, ऐसा लगता है कि आपने वो गलती कर ली है, हो गया है वैसा, तो तुरंत आप किसी भी देवी माता के मंदिर में जाएंगे, वहाँ से एक नारियल लेके आएंगे, उसके ऊपर जो धागा रहता है, लाल रंग का धागा रहता है, उसको आप बांधिए। नॉर्मल धागा भी पहन सक, बाँध सकते हैं और उसको बांधने के बाद मौली धागा भी बाँध सकते हैं, और मौली धागा नहीं है तो नॉर्मल पर लाल रंग का, लाल रंग का बाँध के आपके घर के साउथ वेस्ट की दिशा में वो नारियल रख लेना है और 21 दिन के बाद उस नारियल को उसी माता मंदिर में छोड़ के आ जाना है। क्योंकि जब किसी प्रकार की, इस प्रकार की जो दुख की घटना होती है, किसी की मृत्यु हो जाती है, तो ये हमारे हिंदू शास्त्रों में माना जाता है कि वो कुछ समय तक वो व्यक्ति उस घर में ही रहता है, खास करके तेरहवीं तक। अगर आपकी फिटकरी रह गई तो उसकी कुछ ना कुछ एनर्जी इस प्रकार से रह जाती है कि वो आपको नेगेटिव एनर्जी देती है। मुझे ये तो नहीं मालूम कि उन्होंने जिनको मैंने ये उपाय बताया था उनका वही बोलना था कि एक दो महीने पहले हमारे घर में किसी की डेथ हो गई थी और उसके बाद हमने, हमारे घर में कोई ना कोई तकलीफ रहती ही रहती थी। हम अक्सर नमक का, फिटकरी का उपयोग करते रहते थे, उसके बावजूद भी अच्छा रिजल्ट नहीं आता है। तब मुझे लगा कि कहीं उसी टाइम पीरियड में इनके घर में तो फिटकरी नहीं थी। मैंने ये जो उपाय अभी बताया उनको सिंपली बताया था और उनको बहुत ज़्यादा रिलीफ आया। अब वो मेरे परमानेंट फॉलोअर्स हैं वास्तु ज्योतिष, और हमेशा मेरे से, मुझसे ओपिनियन लेते रहते हैं और फॉलो करते हैं, मतलब ब्लाइंडली फॉलो करते हैं, क्योंकि उनकी बहुत सारी समस्याएँ ठीक हुई थी सिर्फ एक इस उपाय से। तो सोचिए, अगर हम किसी भी चीज़ का जब उपयोग करते हैं तो उसमें अगर सही सावधानी नहीं बरतते हैं तो कितना ज़्यादा तकलीफ हो जाती है। तो फिटकरी का उपयोग आप ज़रूर करिए, पर ये तीन चार बातें जो हैं उसको ज़रूर ध्यान रखिए। आपने जो भी इस संबंधी जो भी मिस्टेक्स की हैं, अगर आपको लगता है कि आपने रखा है तो ये नारियल का उपाय आप फिर भी कर सकते हैं। अगर मान लें आपके घर में अमावस्या के दिनों में भी फिटकरी टॉयलेट में रह गई है तो भी ये सिंपली उपाय कर लीजिए, इससे बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। I hope मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और जो कुछ भी जानकारी आपको मिली है उसका ज़रूर फॉलो करिए, ज़रूर उसका यूज़ करिए और सावधानी से कोई भी उपाय करिए। Thanks a lot. Have a happy, healthy and successful life and safe life.